दोस्तों अभी अगर मैं चाहूँ तो इस स्मार्ट टीवी को हटा सकता हूँ और अभी चाहूँ तो मैं इस प्लांट को भी यहाँ से रिमूव कर सकता हूँ। ये सिर्फ और सिर्फ मैं कर पा रहा हूँ एक ai के थ्रू। ओके, तो ये ai कैसे वर्क करता है, आप एक ai के थ्रू अपना जो पूरा स्टूडियो कैसे बिल्कुल डिजिटल स्टूडियो बना सकते हैं, बिल्कुल नॉर्मल सा स्टूडियो। अभी आप लोग देखिएगा ये मेरा बिल्कुल नॉर्मल स्टूडियो है। ओके, मतलब कि मैं नॉर्मल वीडियो शूट कर रहा हूँ। आप किसी भी एक पीछे वॉल होनी चाहिए उस पर वीडियो शूट कर सकते हैं एंड उसके बाद जाके आप अपना जो रहेगा पूरा ai पर वीडियो बना सकते हैं। ओके, ai के थ्रू अपना पूरा एक डिजिटल स्टूडियो क्रिएट कर सकते हैं। काफ़ी ईजी है, बस यहाँ पर आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना है। मैं कुछ वेबसाइट्स का यूज़ करूँगा एंड वहाँ पर जाके आप लोगों को किस तरह से क्या करना है, किस तरह से अपने नॉर्मल स्टूडियो को डिजिटल स्टूडियो बनाना है और काफ़ी अच्छा प्रोफेशनल स्टूडियो बनाना है जो कि काफ़ी ज़्यादा खर्च करके लोग बनाते हैं, बट आप लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट बना सकते हैं अपने काफ़ी अच्छे स्टूडियो को। ओके, तो आप लोगों को क्या क्या प्रोसेस करनी है, चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले आप लोगों ने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और देखिएगा मैं तो अभी सिर्फ और सिर्फ इतना ही यूज़ किया हूँ। ओके, अगर आप चाहो तो अपनी एक्स्ट्रा क्रिएटिविटी दिखा सकते हो जिसके थ्रू आप और भी इससे भी अच्छा डिजिटल स्टूडियो बना सकते हो। आप कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हो, बिल्कुल इसमें कोई ये लिमिट नहीं कि आप इन चीज़ों को ही ऐड कर सकते हो। आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी कस्टमाइज कर सकते हो स्टूडियो में। आप चाहो तो कोई लाइट लगा सकते हो, कुछ भी आप एनीथिंग कुछ भी आप कर सकते हो। ओके, तो चलिए यहाँ पर मैं अपना वीडियो स्टार्ट कर लेता हूँ। तो देखिएगा सबसे पहले तो आप लोगों को करना क्या है, अपना कोई भी एक एडिटर एप्लीकेशन ओपन कर लेना। मैं पूरा मोबाइल पे बताने वाला हूँ, चाहता तो मैं आपको पीसी या फिर laptop की स्क्रीन पर भी बता सकता था, बट मैं आपको मोबाइल पर बताने वाला हूँ। तो आप मोबाइल में काइन मास्टर या पावर डायरेक्टर या वी एन एडिटर कुछ भी एक्स वाई जेड यूज़ करते हैं तो उसे आप लोगों ने ओपन कर लेना। तो यहाँ पर मैं कर रहा हूँ पावर डायरेक्टर का यूज़, तो मैंने इसे ओपन किया एंड यहाँ पर आप लोग देखोगे तो एक न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन मिल रहा है। मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ से जो अपना साइज़ रहेगा यूट्यूब वाला वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप किसके लिए क्रिएट कर रहे हैं वीडियो, अपने अकॉर्डिंग यहाँ से साइज़ सिलेक्ट कर लेना। मैं यूट्यूब का सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, इस पर मैंने क्लिक किया एंड यहाँ पर थोड़ा वेट करना हमें, हमारे सामने एक पेज यहाँ पर ओपन होकर आ जाएगा। अभी हमें करना क्या है, यहाँ पर अपना जो वीडियो रहेगा उसे यहाँ पर इंपोर्ट करना है। ओके, उसके लिए यहाँ पर मैं ओपन camera पर क्लिक करता हूँ because मेरा वीडियो ओपन camera में है। इस पर मैंने क्लिक किया एंड इस पर मैं एक वीडियो सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर टाइमलाइन में लेके आ जाता हूँ। मैं वीडियो को टाइमलाइन में लेके आया। अभी आप लोग देख सकते हो अभी जो मैंने वीडियो शूट किया था वो जस्ट ये वीडियो। ओके, ये नॉर्मल वीडियो है, यहाँ पर कोई स्टूडियो नहीं है, बट अभी आप लोग देखोगे तो एक अच्छा स्टूडियो देखने को मिलेगा आपको। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इस पर एक बार क्लिक करना है लाइन पे और आप लोगों को यहाँ पर जो कुछ भी कलर करेक्शन करना हो, आपको कलर ग्रेडिंग करनी हो, ब्राइटनेस अप डाउन करना हो, जो कुछ भी आपको एक्सवाइड करना है, पहले तो आप लोग वो चीज़ को कर लीजिए। जैसा कि यहाँ पर थोड़ी सी मैं एडजस्टमेंट कर लेता हूँ, थोड़ा ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर लेता हूँ, थोड़ा कॉन्ट्रास्ट देख लेता हूँ कैसा सही रहेगा। ओके, आप लोगों को पहले तो ये पूरा कलर कलर से रिलेटेड जितनी भी एडिटिंग होती है वो आपको कलर से रिलेटेड पूरी ही एडिटिंग सबसे पहले तो कर लेनी है। यहाँ पर जो कलर से रिलेटेड सेटिंग्स थी वो मैंने कंप्लीट कर लिया। ओके, अभी आपको करना क्या है, यहाँ पर इसका एक आपको स्क्रीनशॉट लेना है। अगर आप चाहो तो कोई कैप्चर का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है तो अच्छी बात है, आप कैप्चर कर सकते हो इस फोटो को, या फिर आपको कैप्चर का ऑप्शन नहीं मिला, जैसे कि मुझे यहाँ पे नहीं मिल रहा है, हो सकता होगा, बट मैं यहाँ पर इसका एक डायरेक्टली स्क्रीनशॉट ले ले रहा हूँ। ओके, ये स्क्रीनशॉट लेना है। अभी हमारा यहाँ से पूरा काम खत्म हो चुका है। ओके, पूरा तो नहीं हुआ है, अभी यहाँ से फ़िलहाल के लिए काम एडिटर से हमारा ख़त्म हुआ। अभी बैक जाना है आपको, बैक जाने के बाद आपको करना है अपना जो क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन होता है इसे ओपन। ओके, मैं यहाँ से करता हूँ क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन। आप जैसे क्रोम ब्राउज़र एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर सर्च करना है adobe firefly. तो यहाँ पर मैं सर्च कर देता हूँ adobe firefly. ओके, आप लोगों को ये सर्च करना है और यहाँ पर जो आपको फर्स्ट पे एक वेबसाइट मिल रही है आपको इस पर क्लिक कर देना है। ये डेस्कटॉप साइड में है, इसे मैं हटा देता हूँ यहाँ से, जिससे कि आपको सही से दिख सके। ओके, अब यहाँ पर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर adobe firefly लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक कर देना फर्स्ट वाली वेबसाइट पे एंड थोड़ा वेट कर लेना। अभी आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आ जाएगा। अब इस पेज से ही हमारा जो है मेन प्रोसेस स्टार्ट होता है। ओके, आप लोग चाहो तो यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज इसे डिसमिस कर सकते हो। मैंने इसे हटा दिया because मेरा ऑलरेडी इंग्लिश पर है। अभी आप लोग देखोगे तो नीचे साइड अगर हम थोड़ा सा आते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाएगा Generative Fill का, जो आप लोग अभी देख रहे हैं। ओके, और इसके नीचे आप लोगों को क्रिएट विद firefly लिखा हुआ दिख जाएगा। आपको क्लिक करना है क्रिएट विद firefly पे। इस पर जैसे ही क्लिक कर देंगे तो हमारे सामने एक न्यू पेज ओपन होकर आएगा। अब हमें यहाँ से जो अपना रहेगा फ़ोटो अपलोड करना है। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अपलोड इमेज का। ओके, आपको क्लिक करना है अपलोड इमेज पे। आप जैसे ही इस पर क्लिक कर देते हैं ये आपको रिडायरेक्ट कर देगा आपकी गैलरी में। जैसे आप गैलरी में जाते हैं तो आपने जिस फोटो का स्क्रीनशॉट लिया था आपको वो यहाँ पर सिलेक्ट करनी है एंड यहाँ से आपको डन कर देना। थोड़ा वेट कर लेना, आपके सामने ये पेज ओपन होकर आ जाएगा। अभी आप लोग देखोगे तो यहाँ पर आपकी फ़ोटो आ चुकी है ऑलरेडी। ओके, अभी आप चाहो तो इसे थोड़ा जूम भी कर सकते हो, जूम आउट भी कर सकते हो, बट आप इसे इतना रहने दें, काफ़ी बेटर है। ओके, अब आप लोगों को ध्यान देना है, आपको एक साइड में ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। मैं थोड़ा सा यहाँ पे मार्क कर देता हूँ। यहाँ पर ये जो आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल रहा है यहाँ पर तीन ऑप्शन। ओके, आपको तीन में से सबसे पहले तो जब आप देखेंगे तो फर्स्ट पे आपको इंसर्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको ध्यान देना है आपका जो ये है इंसर्ट पे रहना चाहिए, जो आपका ब्लू है ये इंसर्ट पे रहना चाहिए, ना कि रिमूव या फिर पेन पे। ओके, तो यहाँ पर इंसर्ट पे ऑलरेडी है, तो हमें करना क्या है अब देखिएगा। सबसे पहले तो अगर आप लोगों को कोई भी चीज़ लगानी है तो आप लोग अपने उंगली से ड्रॉ करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर मार्क करके एक, एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। मैंने मैंने यहाँ पर जो है इस स्मार्ट टीवी लगानी है, तो इतने बीच को मैं उंगली से ड्रॉ कर दूंगा because स्मार्ट टीवी कुछ इसी एंगल में रहने वाला है। ओके, तो यहाँ पर अभी तो मैंने मार्क करके बताया, बट अभी मैं यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ। मैंने यहाँ पर अपनी उंगली ली कुछ इस तरह से और इस तरह से कर दिया। ओके, इस तरह से आपको ये पूरा फिल कर देना है जिससे कि पूरा सही से काम हो पाए। ओके, इतना किया। अभी आप लोगों को करना क्या है, थोड़ा नीचे आना, नीचे आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को describe the image you want to create इस तरह से एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। हो सकता है आपको थोड़ा कम देखने को मिल रहा हो तो आप लोग अपने वीडियो की क्वालिटी बढ़ा दें, टेन एटी पी पे लगा दें, फुल एच डी पे लगा दें तो कोई दिक्कत है नहीं, आपको सही दिख जाएगा। ओके, अब आप लोगों को यहाँ पर स्मार्ट टीवी लेना था तो आप लोगों को यहाँ पर क्लिक करना है स्मार्ट टीवी। ओके, मैंने यहाँ पर क्लिक किया। अब आप लोगों को यहाँ पर जो है जनरेट पर क्लिक कर देना। जो आप लोग देख रहे हो यहाँ पर, अ, जनरेट लिखा हुआ है, थोड़ा वेट कर लेना और यहाँ पर एक स्मार्ट टीवी अच्छी सी लाएगा ये। और थोड़ा आप लोग अपने अकॉर्डिंग उस टीवी को भी कस्टमाइज़ कर सकते हो, मतलब कि काफ़ी सारे आपको वहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं, काफ़ी इमेजेस मिल जाते हैं। अगर आपको एक टीवी अच्छी नहीं लग रही है तो दूसरी आप लगा सकते हो। ये तो बिल्कुल बेकार लग रहा है, कुछ अच्छा नहीं है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे लेता हूँ, ये भी सही नहीं लग रहा है, ये भी I think सही नहीं है। तो अगर ये सही नहीं लग रहा है आपको तो यहाँ पर आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है मोर का, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो एक मोर का ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है और भी कई सारी आ जाएंगी टीवी। तो आपको थोड़ा वेट कर लेना, अभी काफ़ी अच्छी टीवी मिल जाएगी आपको। तो मोर पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने कुछ ये टीवी आई है। ओके, ये भी काफ़ी अच्छी नहीं लग रही है तो इसे मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ। अब ये काफ़ी अच्छी टीवी क्यों नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ पर सबसे पहले तो मैं इसे क्लियर कर देता हूँ। क्लियर करने के बाद दोबारा से मैं इसे ड्रॉ करता हूँ because मैंने इसे काफ़ी पतला रखा था। अब की बार इतना करने के बाद मैं इस तरह से करता हूँ जिससे कि काफ़ी अच्छी टीवी अब की बार तो आएगी हंड्रेड परसेंट। ओके, इसे कुछ इस तरह से इतना करना है, सही है ना। आपको ये ड्रॉ दोबारा से कर देना, अगर काफ़ी अच्छी चीज़ नहीं मिल रही तब भी आपको एक अच्छी सी चीज़ हो सकता है दोबारा देखने को मिल जाए। इतना किया मैंने और दोबारा से आप जनरेट पर क्लिक कर देता हूँ। दोबारा से मैं क्लिक करूँगा तो ये दोबारा से कुछ अलग टाइप की टीवीज़ यहाँ पर शो करेगा। थोड़ा सा वेट कर लेना है हमें, ये थोड़ा लोडिंग लेता है because AI के थ्रू पूरा ये जनरेट करता है, तो जनरेट करने में थोड़ा सा टाइम लग जाता है। तो अभी आप लोग देखो तो ये इसने जनरेट कर दिया। अभी आप लोग देखो तो ये बेस्ट टीवी लग रही है, काफ़ी अच्छी लग रही है, बट हमारे पास और भी ऑप्शंस हैं, मैं और भी ट्राई कर लेता हूँ। मैंने ये ट्राई किया, ये तो अच्छी नहीं लग रही है, बट ये भी अच्छी नहीं लग रही है मुझे, ये फर्स्ट वाली काफ़ी अच्छी लग रही है। ओके, अगर मैं चाहूँ तो इसे रख सकता हूँ, तो मैं ये फर्स्ट वाली को ही रख लेता हूँ। अब देखिएगा यहाँ पर जो हमारा टीवी है वो तो लग चुका है, ठीक है। अब हमें यहाँ पर लगाना है एक अच्छा सा प्लांट। तो हम यहाँ पर फिर से प्लांट जिस शेप में होता है उसी शेप में थोड़ा सा अपने हाथ से ड्रॉ कर देते हैं। ओके, यहाँ पर मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से ड्रॉ किया और यहाँ पर अब मैं करता हूँ इंडोर प्लांट, यहाँ पे सर्च क्या करता हूँ इंडोर प्लांट। तो यहाँ पर मैं कर देता हूँ इंडोर प्लांट। ओके, मैंने यहाँ पर इंडोर प्लांट लिखा और अब मैं यहाँ पर जनरेट पर क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ पर एक प्लांट आ जाएगा काफ़ी अच्छा सा। थोड़ा वेट कर लेते हैं हम, अभी जनरेट पे क्लिक ही नहीं हुआ था, दोबारा से कर देते हैं। गाइस अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रहा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना, बिकॉज आपको इसी तरह के और भी अच्छे अच्छे वीडियोस इस चैनल पर मिलते रहेंगे। अभी आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर एक प्लांट ये आ चुका है, ठीक है। अभी अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो आपके सामने तीन ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक कर सकते हैं, ये देख सकते हैं, या का, अगर आप लोग ये भी अच्छा नहीं लग रहा है तो आप ये थर्ड वाला चूज़ कर सकते हैं। अगर ये भी अच्छा नहीं लग रहा तो आप मोर पे क्लिक कर सकते हैं। ओके, मोर पर क्लिक करने के बाद आपको तीन ऑप्शन और दिए जाएंगे, उनमें से भी अगर आपको कोई भी अच्छा नहीं लग रहा है तो आप फिर से मोर पर अगेन क्लिक कर सकते हैं, जिससे कि आपको और तीन ऑप्शन दे दिए जाएंगे। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और हमारे सामने थ्री न्यू ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ से ये दोबारा मैं कुछ इस तरह से ये प्लांट आया, दूसरे पर क्लिक करता हूँ ये आ गया एंड इस पर क्लिक करता हूँ ये, तो मुझे ये वाला ठीक लग रहा है। ओके, मैं इसे आई थिंक सेलेक्ट कर लूँ तो काफ़ी बेस्ट रहेगा, मैं इसे ही सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। ये काफ़ी अच्छा है। अब मैं यहाँ पर कीप पर क्लिक कर देता हूँ। मैंने जैसे कीप पर क्लिक किया तो हमारा ये हो चुका है, यहाँ पर इतना कंप्लीट हो चुका है। अब आप लोग देखोगे तो ऊपर साइड में आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। ओके, आप जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। अभी डाउनलोड का ऑप्शन कहाँ पर है वो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। ये रहा यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन, आप लोगों को डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। आप जैसे ही डाउनलोड पर क्लिक करते हैं तो आपका ये जो इमेज रहेगा वो डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करना होगा, ये अब इमेज का जो साइज़ रहेगा थोड़ा सा बढ़ चुका होगा, बिकॉज यहाँ पर हमने कुछ चीज़ों को ऐड किया है तो कुछ एमबी में इसका साइज़ पहुँच गया होगा केबी से। तो यहाँ पर ये इमेज डाउनलोड हो रहा है, थोड़ा सा हमें वेट कर लेना है और डाउनलोड होने के बाद फिर से आपको अपना जो रहेगा एडिटर एप्लीकेशन ओपन करना है, जिससे कि आप अपने वीडियो को एडिट कर रहे थे, मीन्स जहाँ से आपने ये स्क्रीनशॉट लिया था उसी एप्लीकेशन को आपको दोबारा से यूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर ये firefly dot Adobe dot com one to download multiple, आपको ये परमिशन दे देना है। ओके, अभी ये यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। Okay, two point six three M B का फ़ोटो था। अभी इसे मैं यहाँ से हटा देता हूँ बिकॉज इसका यहाँ से काम बिल्कुल ही ख़त्म हो चुका है। अभी चलते हैं हम अपने एडिटर पे और आप लोगों को दोबारा से बताते हैं अब आपको ये मेन प्रोसेस एडिटिंग में किस तरह से यूज करनी है। तो हम लोग फिर से अपने प्रोजेक्ट पर आ चुके हैं जहाँ पर हम अपने वीडियो को एडिट कर रहे थे वहीं पर। तो यहाँ पर हम एडिट प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हैं और दोबारा से इसी वीडियो को एडिट करना स्टार्ट कर लेते हैं। अभी आप लोग देखिएगा यहाँ पर हमारा ये वीडियो रहा। ओके, अब हमें करना क्या है, यहाँ पर लेयर पर क्लिक करना है। लेयर पर क्लिक करने के बाद फ़ोटोज़ पे क्लिक करना है एंड हमें जो फ़ोटो हमने ai से यहाँ पर डाउनलोड किया था वो फ़ोटो यहाँ पर लगा देना है। ओके, तो यहाँ पर डाउनलोड पे जाते हैं हम और हमने ये फ़ोटो यहाँ पर डाउनलोड किया था, मैं इस पर क्लिक किया हूँ और यहाँ पर ये फ़ोटो आ चुका है। ओके, बैक जा रहा हूँ थोड़ा सा मैं, ये फ़ोटो यहाँ पर आ चुका है। अभी आपको करना क्या है, इस फोटो को पूरा इस तरह से बिल्कुल आपको ये फिक्स यहाँ पर फ़ोटो कर देना सही से, बिल्कुल भी इधर उधर नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं पूरा बिल्कुल बारीकी से फिक्स किए दे रहा हूँ। मैंने यहाँ पर पूरा फिक्स कर दिया। ओके, अभी आपको करना क्या है, इसे इस तरह से पूरा इधर खींचना है इस लाइन को, और इस लाइन को पूरा ही पीछे ले जाना है। ओके, आपको पूरे ही टाइमलाइन पे इसे कर देना है सेट। अभी आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको नीचे वाले टाइमलाइन पर क्लिक करना है जो अभी हमने यहाँ पर इंपोर्ट किया फ़ोटो उस पर, और यहाँ पर एडिट पे जाना है। एडिट पे जाने के बाद आपको देख लेना आपके एडिटर में एक मास्क का ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर मास्क का नहीं है तो फिर एक क्रॉप का मिल जाएगा। तो यहाँ पर मुझे एक मास्क का ऑप्शन मिल रहा है, मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दे रहा हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को कई सारे डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर मास्क देखने को मिल जाएंगे। आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं जिससे कि आपकी फ़ोटो अलग हो जाए और आपका वीडियो थोड़ा अलग हो जाए, जैसा कि अभी आप लोग समझ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं बीच वाले पर क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर अब इसका मतलब क्या है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इस पर मैंने क्लिक किया और इसे थोड़ा सा इस तरह से हटा दे रहा हूँ इधर। ओके, अभी आप लोग देखो तो ये कुछ इस तरह से हट रहा है। अगर मैं इस मास्क को ऊपर कर रहा हूँ तो नीचे वाला जो प्लांट है वो जा रहा है, तो इसे मैं यहाँ पर इतना रहने देता हूँ और इसे इस तरह से घुमा देता हूँ। ओके, इस तरह से मैंने घुमाया। आप लोगों को अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेट कर लेना पूरा, मैं बिल्कुल बारीकी से तो नहीं बता सकता हूँ, बट यहाँ पर जितना मैं बता रहा हूँ आप लोगों को ध्यान देना इस चीज़ पे और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर पूरा इसे सेट कर लेना कुछ इस तरह से। ओके, मैं कर रहा हूँ और आप लोगों को ध्यान देना इस चीज़ को, इस तरह से आपको सेट कर लेना। और आपको ध्यान देना है आपका जो रहेगा ये जो हैंड है, जैसे कि मैं यहाँ पर मार्क करके आप लोगों को बताऊँ, आपका जो ये हाथ रहेगा ये हाथ मैक्सिमम जितना जा रहा है, मान लीजिए मेरा हाथ मैक्सिमम यहाँ तक आ रहा है, जब मैं बात कर रहा हूँ अपने हाथ को मूव कर रहा हूँ यहाँ तक आ रहा है, तो आपको जो ये लाइन रहेगी क्रॉप की ये अपने हाथ से थोड़ा सा बाहरी साइड ही रखना है। मान लीजिए आपको ये लाइन, आपका हाथ यहाँ तक आ रहा है तो आपको अपनी लाइन यहाँ तक रखनी है। ओके, तो यहाँ पर मैंने सेम ऐसा ही किया, अपनी लाइन को यहाँ पर रखा है। अभी यहाँ पर इसे मैं डन कर देता हूँ। ओके, यहाँ पर ये क्रॉप हो चुका है सही से, इसे मैंने यहाँ पे डन किया। अभी वीडियो को स्टार्ट कर देता हूँ।
जा सकता हूँ। और अभी
अब आप लोग देखेंगे थोड़ा सा यहाँ पे ये जो है अनकंफर्टेबल लग रहा है, मतलब ये दूर से दिखाई दे रहा है।
देखिएगा नॉर्मल मैं नॉर्मल वीडियो शूट कर रहा हूँ।
मैंने यहाँ पे इसके साथ छेड़छाड़ की है कुछ, तो इसे थोड़ा सा जब मैं क्रॉप कर रहा था ना तब ये यहाँ से अपनी जगह से ही हिल चुका था, तो अभी इसे थोड़ा सा मैं पीछे ले लेता हूँ उठा के, तो ये I think सही से आ जाएगा पूरा।
आप किसी भी एक नीचे वालों से कर सकते हैं।
थोड़ा सा इस पर मैंने क्लिक किया इस तरह से और इसे थोड़ा इस तरह से साइड में खिसका देता हूँ। अभी आप लोग देखो तो बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है ना, ये लग रहा है बिल्कुल ये वीडियो में ही है। लेकिन यहाँ पर जो लाइटिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, बिकॉज़ यहाँ पे मैंने विदाउट एनी लाइट के वीडियो शूट किया था। अगर आप Ringlight वगैरह इंडोर वीडियो शूट करते हैं काफ़ी अच्छा, तो ये काफ़ी अच्छा रहने वाला आपके लिए। बट यहाँ पर मैंने इंडोर वीडियो शूट किया था बट मैंने गेट को ओपन कर रखा था, तो यहाँ पर जो था लाइट कभी लो हो जा रहा था, कभी हाई हो जा रहा था, जिस वजह से यहाँ पर थोड़ा सा आप लोगों को देखने को मिलेगा। यहाँ पर लग रहा है कि ये अलग से लगा है, हल्का सा अगर आप बारीकी से देखोगे तो देखने को मिलेगा।
ये सिर्फ और सिर्फ मैं कर पा रहा हूँ एक ai के थ्रू ओके। तो ये ai कैसे वर्क।
तो आप लोग इस तरह से यहाँ पर क्रॉप कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने दो चीज़ों को ही लगाया था, आप चाहो तो और भी चीज़ों को लगा सकते हो, यहाँ पर एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हो कुछ भी अपने अकॉर्डिंग, बट मैंने यहाँ पर दो चीज़ों को ही चूज़ किया बिकॉज आपको सिर्फ समझाना था। ओके, और यहाँ पर जो है यहाँ पर लाइटिंग थोड़ी लाइट की प्रॉब्लम थी, जिस वजह से यहाँ पर लाइट का थोड़ा दिक्कत था ना, तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको लगेगा कि ये अलग से लगाया हुआ है फ़ोटो। जहाँ पे मैंने क्रॉप किया तो वहाँ पे एक शेडो बन रहा है। तो आप लोग अगर अच्छे लाइट का व्यवस्था कर लेते हैं और अच्छे लाइट में अपना वीडियो को शूट करते हैं Ringlight में, और मैक्सिमम मैं ये रिकमेंड करूँगा आपका जो बैकग्राउंड रहेगा वो आप चाहे तो वाइट रखें या फिर ग्रे रखें या फिर ब्लैक रखें। अगर ग्रीन रखते हैं या कुछ और रखते हैं तो थोड़ा सा अलग से लगता रहता है कि आपने ये अलग से लगाया। अगर ब्लैक या वाइट या फिर ग्रे रहता है तो कुछ भी वहाँ पर बिल्कुल भी नहीं पकड़ सकता है कोई भी कि आपने ये ai के थ्रू स्टूडियो जनरेट किया है। तो आई होप गाइस आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना एंड हमारे इस यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद।